नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल एंड हेलो। TAG TV के दुनिया भर में फैले हुए सभी व्यूअर्स का मैं यानी गौरव शर्मा इंडिया टॉक के इस लेटेस्ट एडिशन में एक बार फिर आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज जिस विषय पर हम बात करेंगे वो है Hindu Rajneeti. जब हम इस शब्द को सुनते हैं Hindu Rajneeti, तो हमारे मन में किस तरह के विचार आते हैं? स्पेशली अगर हम लेफ्ट मीडिया को ध्यान में रखते हुए इसके बारे में सोचें तो मन में आता है कम्युनल पॉलिटिक्स, भगवा, हिंदू कट्टरवाद, हिंदुत्व एटसेट्रा। वैसे हिंदू और कट्टरवाद एक वाक्य में तो आ नहीं सकता, पर वामपंथियों के नैरेटिव के हिसाब से आता है। आज इंडिया टॉक के इस एडिशन में Hindu Rajneeti के बहुत से भ्रमों को, झूठे और गलत नैरेटिव्स को हम यहाँ परखेंगे और थोड़ा जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर Hindu Rajneeti है क्या, हमारे ग्रंथ इसके बारे में क्या कहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम ये समझते हैं कि Hindu Rajneeti में धर्म का क्या स्थान है। हम हमेशा सुनते हैं कि राजनीति में धर्म नहीं होना चाहिए, हमें हमेशा धर्म को राजनीति से अलग करके देखना चाहिए, पर ये शत प्रतिशत गलत है। अब आप सोचेंगे कि ये मैं क्या बोल रहा हूँ। Religion and politics must not be mixed. जी हाँ, religion and politics must not be mixed, पर संस्कृत या हिंदी में रिलीजन का अर्थ धर्म है ही नहीं। वास्तव में तो हिंदू ग्रंथों में रिलीजन का कोई कॉन्सेप्ट है ही नहीं। अगर हम रिलीजन शब्द का अर्थ ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में देखते हैं तो उसका मतलब होता है टू बाइंड और समथिंग that binds, यानी जो आपको बांधता है। अब आप खुद ही सोचिए कि हिंदी में धर्म का क्या अर्थ होता है। धर्म का सटीक इंग्लिश इक्विवेलेंट शब्द नहीं है। Dharma at best can be loosely translated as my duty on the path of righteousness, पर यह भी एग्जैक्ट नहीं है। कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। राष्ट्रधर्म, राजधर्म, पितृधर्म, पुत्रधर्म एटसेट्रा। यानी राष्ट्र के प्रति एक व्यक्ति का क्या धर्म है, राजा का क्या धर्म है, एटसेट्रा एटसेट्रा। शब्दों के इस हेर फेर ने भारत की राजनीति में तो कम से कम बहुत गड़बड़ की है। हमारे ग्रंथों में जो शब्द समुदायों के लिए प्रयोग किया गया था वो था पंथ या मत, जैसे जैन मत या पंथ, सिख पंथ, बौद्ध पंथ या मत।
जब कांग्रेस ने सेकुलर शब्द को संविधान का हिस्सा बनाया तो हम धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र बन गए। हमें पंथ निरपेक्ष राष्ट्र बनना था, जहाँ राष्ट्र में शासन किसी भी पंथ को फेवरेट ना मानते हुए लॉ के बेसिस पे चले। पर यहाँ हमने तो अपनी राजनीति से धर्म को ही निकाल दिया। राजनीति में से राजनेता या राजनीतिज्ञ का धर्म ही चला जाएगा तो राजनीति खोखली हो जाएगी, और ऐसा हुआ भी। ये भाषा के छोटे-छोटे बदलाव कभी-कभी बहुत खतरनाक होते हैं। ये सब हम आपको इसलिए बता रहे हैं कि आप ये गलतियाँ ना करें और धर्म और रिलीजन या मज़हब के बीच का अंतर समझें, और अगर ये कोई और गलती करे तो आप उसे तुरंत ठीक करें। अब हम एक और मिसकंसेप्शन की ओर चलते हैं। आपने अक्सर सुना होगा कि भारत में अंग्रेज़ों के आने से पहले कोई पॉलिटिकल सिस्टम नहीं था, देश रिपब्लिक यानी गणतंत्र नहीं था। अब हम आपको कुछ ऐसे रेफरेंसेस रामायण और महाभारत से देंगे कि ये मिसकंसेप्शन आपका संभवतः दूर हो जाएगा। लेकिन इसे समझने से पहले हम ये देखते हैं कि आखिर ये डाउट, ये नैरेटिव आखिर बना कैसे। ये नतीजा है बढ़ते हुए इंग्लिश एजुकेशन सिस्टम का और दिन प्रतिदिन घटती हुई धार्मिक शिक्षा का। हमने सावरकर को चाहे सुना हो या ना सुना हो, पर चर्चिल के सारे फैक्ट्स हमें पता होते हैं। सर जॉर्ज सी बर्डवुड, जो कि नाइनटीन्थ सेंचुरी में एक ब्रिटिश अधिकारी था, उसने कुछ यूँ लिखा, Our education has destroyed their love of their own literature and delight in their own arts and worst of all, their repose in their own traditional and natural religion. It has disgusted them with their own homes, their parents, their sisters, their very wives. It has brought disaster into every family so far its baneful influences have reached. सोचने वाली बात यह है कि आज़ादी के बाद भी पिछले सत्तर सालों से हमारी शिक्षा व्यवस्था में कोई बदलाव हुआ नहीं है। हैरानी की बात तो ये है कि बीजेपी के सत्ता के में आने के बाद तो कुछ बदलाव अपेक्षित था, पर वहाँ भी हमारे मंत्री जी गर्व से कहते हैं कि हमने कॉमा भर का भी चेंज एजुकेशन सिस्टम में नहीं किया है। मुझे समझ में नहीं आया कि इसमें गर्व करने वाली क्या बात थी और ये उनकी उपलब्धि कैसे हुई। खैर, वो अपना धर्म निभाएँ या नहीं, हमें तो अपना निभाना है और इसीलिए हम तो ज़रूर इस बात पर बात करेंगे। भारत या Hindu Rajneeti को समझने के लिए उसे एक लोकल लेंस से देखने भर की देर है और फिर स्थिति बिल्कुल स्पष्ट समझ आ जाती है। अगर आप इसे एक वेस्टर्न लेंस या किसी भी फॉरेन लेंस से देखेंगे तो आप इसे समझ नहीं पाएँगे और आपका ओपिनियन हमेशा बायस्ड रहेगा। कॉरपोरेट वर्ल्ड में इसे लोकलाइजेशन कहते हैं। इसका मतलब ये है कि हिंदू पॉलिटिकल सिस्टम या राजनीति ब्रिटिश या किसी भी विदेशी राजनीति से अलग हो सकती है, इसमें ज़रा सी भी शंका नहीं है।
ये राजनीति विफल क्यों हुई, ये एक सेकेंडरी डिस्कशन है। और फिर उसमें भी ये सोचना पड़ेगा कि प्रिंसिपली राजनीति के फंडामेंटल्स गलत थे या उन फंडामेंटल्स को ठीक से एग्जीक्यूट नहीं किया गया। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स रामायण से लेते हैं। श्री राम जब अपनी सेना तैयार करके रावण पर आक्रमण करने को तैयार हुए, तब उन्होंने अंगद को रावण के पास अपना आखिरी शांति संदेश देकर भेजा। ये परफेक्ट एग्जाम्पल है फॉरेन डिप्लोमेसी का। जब अंगद वहाँ पहुँचा और अपना संदेश सुनाया कि अभी भी मान जाओ, नहीं तो बहुत बुरा होगा, हार जीत किसकी होगी ये तो समय बताएगा, पर बिना बात के बहुत से लोग मारे जाएँगे। इस पर रावण बहुत क्रोधित हुआ। विभीषण ने रावण को समझाया कि शास्त्रों के अनुसार हम एक दूत को हानि नहीं पहुँचा सकते। ये हुआ फॉरेन डिप्लोमेसी का दूसरा एग्जाम्पल। आज भी यही नियम दुनिया के सारे देश फॉलो करते हैं। कोई भी किसी भी दूसरे देश के एम्बेसडर को अगर नुकसान पहुंचाता है तो उन दो देशों के रिलेशंस खराब हो जाते हैं। रामायण के अयोध्या कांड में भरत श्री राम को मिलने जंगल में जाते हैं। श्री राम भरत से बहुत सी बातें करते हैं और border security, internal security, law and order situation, military strength आदि के बारे में पूछते हैं। उन्हें एक राजा का धर्म याद कराते हुए कि बहुत सी बातें समझाते हैं। वो भरत से कहते हैं, जो राजा अपनी बुद्धि से राज करता है, जिसे धर्म का ज्ञान है और जो अपनी प्रजा के हित का सोचता है, वह पूरी धरती पर राज स्थापित कर सकता है और मरने के बाद वो स्वर्ग का अधिकारी होगा। रामायण के अरण्य कांड में शूर्पणखा रावण के दरबार में जाती है और उससे कहती है कि उसके गुप्तचर कैसे हैं कि उन्हें राम और लक्ष्मण तक की खबर भी नहीं है। वो कहती है कि शत्रु तुम्हारे क्षेत्र जनस्थान में है और तुम्हारे गुप्तचरों को पता तक नहीं है। किसी भी पॉलिटिकल सिस्टम में सीक्रेट एजेंसीज की क्या इंपॉर्टेंस होती है, ये हम सब अच्छे से समझते हैं। हमारे यहाँ ये सब रामायण के समय से चल रहा है। अब रामायण से हम एक और महाग्रंथ महाभारत की तरफ चलते हैं। Hindu Rajneeti को समझने के लिए ये ग्रंथ बहुत ज़रूरी है। Essentially this is an ocean of political principles. इनमें से कुछ एग्जाम्पल्स के बारे में हम यहाँ बात करेंगे। धृतराष्ट्र के पॉलिटिकल गुरु हुए कणिक। कणिक के दिए गए अगर प्रिंसिपल्स को अगर हम समराइज करेंगे तो दिखेगा कि एंड जस्टिफाइज मीन्स, यानी कि साम दाम दंड भेद की रीति से काम करना चाहिए। रास्ता चाहे सही हो या गलत, उसका रिजल्ट आपके लिए पर्सनली फ़ायदे का होना चाहिए। अपने शत्रु के सामने अगर आपको कुछ समय के लिए हार भी माननी पड़े तो मान लो, लेकिन जैसे ही मौका मिले उसे खत्म कर दो।
कणिक के ठीक उलट नीति है श्री विदुर जी की। वो धृतराष्ट्र को विस्तार से धर्म के बारे में बताते हैं, टैक्सेशन सिस्टम्स के बारे में बताते हैं, मंत्रियों का क्या कर्तव्य होना चाहिए इस पर चर्चा करते हैं। वह कहते हैं कि मैं तुम्हें मनुष्य के सबसे बड़े गुण के बारे में बताता हूँ। किसी भी परिस्थिति में मनुष्य को धर्म को नहीं छोड़ना चाहिए, किसी डर या लालच में भी नहीं छोड़ना चाहिए। अगर प्राण भी दाव पर लगे हों तो भी धर्म का रास्ता नहीं छोड़ना चाहिए। यहाँ आगे बढ़ने से पहले हम आपको डॉक्टर विवेक देबरॉय की छोटी सी एक वीडियो क्लिप दिखाना चाहते हैं, courtesy Vivekananda international foundation.
Every year, for several years, the UNDP has brought out a human development. The Human Development Report tries to measure development and tries to measure deprivation. In the Mahabharata, just after the Rajasuya Yajna, Narada, the Rishi Narada, comes to King Yudhishthira and asks some questions. How is the kingdom doing? How are citizens doing? Is the taxation too heavy? How is industry performing? How is agriculture performing? If you just read those questions, those questions are not very different from the questions that any citizen today would ask the government. The only difference is I do not find anyone asking for tax concessions at that time. But otherwise the questions are very, very similar. Exactly similarly in the Valmiki Ramayana, Rama has already left for the forest. We know the story about Bharata being brought back. Bharata goes to meet Rama. Rama still doesn't know that King Dasharatha is dead. So he asks Bharata about the kingdom, and he will find identical questions, not identical, very similar questions about whether citizens are prospering.
अब हम आपको बताते हैं महाभारत के शांति पर्व में हुई युधिष्ठिर और श्री भीष्म पितामह की कॉन्वर्सेशन के बारे में। युधिष्ठिर पितामह से बहुत से प्रश्न करते हैं। वह पूछते हैं कि गवर्नेंस यानी दंड क्या है, दंड कितने प्रकार के होते हैं, इसे कैसे एस्टैब्लिश किया जाना चाहिए। पितामह इन सभी बातों को युधिष्ठिर को विस्तार से समझाते हैं। यहाँ हम एक और इंटरेस्टिंग बात आपको बताना चाहते हैं। मथुरा और द्वारिका को गणराज्य कहा जाता था। द्वारिका की लोकसभा को सुधर्मा के नाम से जाना जाता था। आपको जान के हैरानी होगी कि भारत के संसद भवन में अनेक जगह मनुस्मृति के बहुत से श्लोक लिखे हुए हैं, जैसे कि लिफ्ट नंबर एक के पास ये श्लोक लिखा है। इसका मतलब है कि वह सभा नहीं जहाँ वृद्ध या बड़े ना हो, वह बड़े नहीं जो धर्म अनुसार ना बोलते हों, वह धर्म नहीं जो सत्य पर आधारित ना हो, और वह सत्य नहीं जो छल कपट की ओर ले जाए। ऐसे ही लिफ्ट नंबर छः के पास ये श्लोक लिखा गया है, जिसका मतलब है कि प्रजा के हित में राजा का हित है। यहाँ हम आपको एक और छोटी सी क्लिप दिखाना चाहते हैं, courtesy Chanakya TV series made by doctor Chandra Prakash Dwivedi.
राजा, मंत्री परिषद, सेनापति, सैनिक, प्रजा और देश का परस्पर संबंध क्या है?
राजा राज्य रूपी वृक्ष का मूल है, मंत्री परिषद उसका धड़ है, सेनापति उसकी शाखाएँ हैं, सैनिक उसके पल्लव है, प्रजा उसके पुष्प है, देश की संपन्नता उसके फल है और समस्त देश उसका बीज है।
राजा का हित किसमें है?
राजा का हित प्रजा के हित में होता है।
यानी मैं प्रजा का अहित करूँ तो मेरा भी अहित होगा।
हाँ।
तो क्या तुम्हारे शास्त्रों के आगे मेरा सामर्थ्य कुछ भी नहीं?
नहीं।
कौन कहता है सामर्थ्य ही शास्त्रों को जीवित रखता है? मूर्ख! बोलो, क्या है तुम्हारे शास्त्रों की दृष्टि में मेरी स्थिति?
एक वेतनभोगी सेवक से बढ़कर कुछ नहीं।
तो मैं यहाँ बैठे लोगों का सेवक हूँ। उत्तर दे मूर्ख!
Hindu Rajneeti की बात हो और अर्थशास्त्र की बात ना हो, ये तो हो नहीं सकता। करीब 320 बीसीई में विष्णुगुप्त, जिन्हें हम चाणक्य या कौटिल्य के नाम से अधिक जानते हैं, उन्होंने अर्थशास्त्र जैसे महाग्रंथ को लिखा। अर्थ शब्द का मतलब इकोनॉमिक्स नहीं है, इसका मतलब है पॉलिटी। अपने इस ग्रंथ में चाणक्य ने मनु, विशालाक्ष, भारद्वाज, पराशर, गौरशिरास और कात्यायन जैसे महान ऋषियों के विजडम को समराइज भी किया है। रामायण, महाभारत और ना जाने ऐसे कितने ही सबूत हैं कि Hindu Rajneeti कितनी विशाल और महान रही। पर अफसोस की बात यह है कि इतने गौरवशाली इतिहास होने के बाद भी आज हमारी हालत ऐसी हो गई है। और ऐसा हुआ क्योंकि हमने धर्म के रास्ते पर चलना छोड़ दिया। हमने धर्म को छोड़ा, धर्म ने हमें छोड़ दिया। स्थिति को बदलने के लिए अपने स्वार्थ से ऊपर उठकर अगर हम 10% भी धर्म के रास्ते पर चलने का प्रयास करेंगे तो संभव है कि Hindu Rajneeti अपने उसी गौरव को एक बार फिर से पालेगी।
इन्हीं विचारों के साथ मैं आपसे इजाज़त लेना चाहता हूँ। आशा करता हूँ कि आपको ये एडिशन पसंद आया होगा। अपने कमेंट्स और फीडबैक हम तक ज़रूर भेजिएगा। आप अपने सजेशंस भी हमें लिख सकते हैं। Till next time, stay safe, stay blessed.
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.